नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है धर्मराज बुलबुले और आपका हमारे यूटूब चानल मेडिकल गुरु में स्वागत है तो दोस्तो आज मैं आपको आल्टरा सेट टेबलेट के बारे में पूरी जान करें देने वाला हूँ दोस्तो आज हम आल्टरा सेट के जो यूजेस होगे रहा होते है और उसके साइड इपेक और उसका जो डोस होगे रहा है हमें कैसा लेना है कैसा नहीं उसके बारे में आज हम जानेंगे तो दोस्तो चालू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकोन भी दबा जीजे ताकि आपको ऐसे ही मेडिकल संबंदी जानकरी मिलती रहे तो चलो दोस्तो चालू करतें आल्टाय टैबलेट को जान्सन नाम की कमपणी बनाती है और आपको ये किसी भी मेडिकल स्टोर्स पर वद्यासनी से मिलती है दोस्तो इसकी केमत लगबहे। 122 उर्पे 50 पैसे 10 गोलियों की किम्मत और दोस्तों इसमें दो कंटेंट है मतलब दो इन्ग्रिनेट मिला के बनाई हुई है यह टाबलेट पहला कंटेंट ट्रामेडोल है और दुसरा पैरसेटमल है ट्रामेडोल ही cœard 37.5 Mg होता है और पैरसेटमल 325 Mg होता है मतलब 325 Mg आहे है दोस्तों मार्केड में इसके र cruc कुछ substitute मिलते हैं जिसमें Calpolty नाम की टैबलेट है और Tramadol नाम की टैबलेट है और Trap नाम की टैबलेट है तो दोस्तों अभी हम इसके यूजेस के बारे में जाने थे दोस्तों इसमें एक paracetamal content होता है जो कि आपको बुखार में आपका temperature कम करने में मदद करता है साती थोड antipiratic content है और Tramadol है वो एक analgesic है एक narcotic drug है इसलिए आपको ये डॉक्टर के सलाह सही लेना चाहिए दोस्तों ये जो Tramadol है ये मतलब थोड़ा सा severe और पेन होगा तो उसमें काम करता है आपको ये दोनों content मिला के जो मतलब ये दावा बनाई हुए तो ये आपको जो severe पेन ह सब्सक्राइब ये नाज़ एंडे अची इसके जो मतलब पूरे इजसे सए इसके बारी में जान लेते दोस्तों ये जो दवा है आपकी जब हड़ी होगरा तूड़ जाती है उसमें काम करता जादा जादा पेन होता इसके वज़े से आपको ये दी जाती है और दोस्तो फ्रैक्चर हो गरा उसमें भी दी जाती है कभी आपका मास हो गरा कप फट गया हो आपको मतलब दर्द जहल नहीं पा रहे हो तो तब यह दी जाती है और जॉइंट पेंड में भी दी जाती है दोसको इसका जो डोस है बड़े लोगों के लिए यह वन बेडी और आप टिडियस भी ले सकते मतलब दीन में तीन बार भी ले सकते है पर जयादा जिद्धा आपको दीन में एक बार ही लेनी चाहिए नहीं तो आपके डॉक्टर हो गरा होते हैं उनके शला से इसको लेना चाहिए क्योंकि यह थोड़ी गातक है एक नार्कोटिक दावा इसकी भी हो जाता है आपको डाइरिया भी लग सकता है और दोस्तों ये कभी-कभी छाती में दर्द भी पैदा कर सकती है इसके वजह से आपको ज्यादा नहीं लेने चाहिए और आपकी जो भूख उगरा है उसको भी कम कर सकती है इसके वजह आपका जो वेट वगरा है वह भी लू जूटे बच्चों को भी नहीं देना चाहिए दोस्तों आप इसको प्रेगननसी में यूज नाए कर सकते और किसी को डिय्पटिस हो दिक जाए रहे हो उसके साथ दमे का प्रप्रवल sack सकते नहीं तो आपको डॉक्टर के सला से ये यूज़ कर सकते हो तो दोस्तों आपको अल्ट्रसेट के बारे में दी हुई जानकर ये अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को भी लाइक कर देजी और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद